तो आप सभी का स्वागत है इस चाले में जिसका नाम है इंडियन गीमिंग टु डबलू सीसी 3 का एपिसोड नमबर 24 में आप सभी का स्वागत है पहले हम इंट्रो डेडी कर रहे हैं उसके बाद गेंप्ले में चलेंगे तो इसलिए मुझे पता भी नहीं है किसके साथ मैच है आपने टाइटल या फिर थर्मिल देखे पता लगा चुके होंगे और आज भी कोशिस करेंगे कुछ अच्छा बॉलिंग अच्छा बैटिंग परफार्मेंस करके आज का मैच जीत जाएं तो देखते हैं यह मैच जीत पाता है कि नहीं और एक दिन लेट हो चुका है यह वाला एपिसोड क्योंकि आर आप सबको पताए होगा हमने पीछले वीडियो में भी आप सबको इंफर्म कर दिये थे कि यार हम घर सिट कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत लेड वीडियो आ सकता है इसलिए बोल रहा हूं हर वीडियो आप लोग जरू देखना आपके लिए भी अच्छा है हमारे ले तो यार अच्छा ही है तो वीडियो पसंद आए गेमप्ले पसंद आए तो वीडियो को जल्दी से लाइक करना अपनों दोस्तों के साथ और चैलेंग पर नहीं है तो चल मजगा करने वा़े हैं उसके साथ साथ बॉलिंग में भी यार धमाल करने वाले हैं तो चलो यार सबसे पहले टॉस जित देते हैं टिल्स लेंगे तो पहली बार हमने टॉच जीता है और हम लेने वाले हैं बैटिंग तीन मैचों में तीन इनिंग्स 211 रण 70 का अबरेज यार भैंकर फॉर्म में है पहला गेंट अच्छा सौट और हमने खाता खोल चुके हैं आज के एपिसोड के लिए फील्डर सामने कैसे लगाएं ये सब इतना ही इमवत हो गया अच्छा गैप निकाले हैं दो रण आसनी से मिल सकता है और ले बिलेंगे चार पे पहुँच चुके हैं अपने इस तीन गेंदो पे अच्छा सौट परफेक्ट सौट फील्डर कोई नहीं है चाहिए था लेकिन कोई बात नहीं फिर से उसी तरफ मारने का कोशिस करेंगे टू अर्ली इस वर्ड भी सायद चौका ना मिले दो रण लेकिन मिल जाएगा अच्छा ओवर बैटिंग टेम के लिए चलो इस वर तुरा गैप निकालके अच्छा सौट खेलने का कोशिस करेंगे और पहला बाउंडरी निकाले हैं हमने इस गेंद पे अच्छा सौट चार रण क्या कर रहे यार अच्छ साजेदरी नहीं हुआ अभी तक फिर से गैप निकाले उसी दिसार पे इस बार फिल्डर क्लोस था और आसानी से चौका मिल जाएगा दो गैंद पे दो चौके तीसरा लगाने का कोशिस जरू करेंगे लेकिन गैप तो नहीं है इस तरफ केलते हैं और दो रण आसानी से ले जाएँगे अच्छा वर फिल्डर क्लोस फिर से इनको समझ में आता है कि हम इतना अच्छे फिल्डर क्लोस करेंगे तो इस तरह से चौका मारते जाएंगे पच्छिस पे पहुंच चुके हैं चच्छा इनिंग्स बिल्ड करते हुए दीरे दीरे फिर से फिल्डर क्लोस कोई समझाओ यार इनको नहीं तो इस इस दिशा पे मारते जाएंगे मारते जाएंगे और चौका वटर पे जाएंगे दो गेंदो पे दो चौका फंबल हुआ वर्ट्स लेकिन हम फॉर्म को फंबल होने ने ने गे ओ अच्छा बॉलिंग्ग लपी डबलू नहीं होना जो होना लपी डबलू नहीं होना परफेक्ट ट्राय लेकिन नाइस ट्राय हुआ तीसरा चौका इस ओवर में अच्छा इनिंग्स बिल्ड करते हुए अल्रेडी थर्टी थी पे पहुंच चुके हैं इस गेंद पे सिंगल ही निकालेंगे लेकिन फिल ट्लोस है लेकिन आसानी से पहुंच जाएंगे विकेट की है मंच शाख ने यह नहीं होना चाहिए लाश्ट में स्टंपिंग पहली बार हम स्टंपिंग हुए हैं इससे पहली भी हुए थे साहर यह हम बहुत दूर है यार बहुत बहुत दूर तो हम सोच रहे थे कुछ सेंचुरी लगा है लेकिन ऐसा नहीं हुआ अंत में हम स्टंपिंग होके ड्रेसिंग रूम में चाई पीने जा रहे हैं आप लोग को भी पीना है तो पीलो जल्दी से तो 144 टीम इंडियन स्कोर बना है और भी ओल आउट चलो बॉलिंग में जल्दी से जल्दी विकेड निकालते हैं ताकि फिर से हम बैटिंग कर पाई या फिर फॉलो अन देपाई तो सारा फिल्डर सेट कर चुके हैं पहले गेंड के लिए रेडी है हम बैस्मन भी डेडी है और विकेट लेने के लिए हम अब सब भी रेडी होंगे और यह लेफ्ट किया है पहला बॉल जब तक सौर्ट नहीं कहलेगा तो हमें विकेट भी नहीं मिलेगा और यह पहला विकेट बोला था ना जब भी सौर्ट कहलेगा हमें विकेट मिलेगा प्योंकि चांस उसमें जादा है जब ये बॉल लेफ्ट करेगा तो यार कैसे मिल सकते है एक कामन सेंस है तो दूसरा गेंद के ले रेडी दूश्वा विकेड के लेडी अब ये हमने दूसरा विकेड के ले लिए है अगरने वादे अफ ड़ेंगे नहीं अग्ले एपिसोड में तेयार रेकॉर्ड बना दिये थे दस गेंदों पे दस विकेड लेके उस रेकॉर्ड को तोड़ना हमारे लिए भी बहुत ज्यादा मुश्किल है उसमें दो है ट्रिक टीन है ट्रिक लिए थे लगाता है यार बहुत बाहर है चलो मेजिक लगा करें ले दूसरी गेंद दूसरी सफलता गेंद बाज इस ओन रोड हर सक्किया प्रयास की गेंद के नीचे पहुंचे पहुंचे भी और पकड़ा भी सटी गेंद बाजी बल्लेबास को मतलब समझाया शून्य का चलो आखरी विकेड है तो कॉमेंटरी फिर से करना पड़ेगा क्योंकि हम सिर्फ विकेड नहीं ले रहे हैं डॉसरी 3 इस बार कुछ कमाल कर रहे हैं तो आखरी विकेड हमने नहीं लिया डॉसरी 3 ने लेके हमें फिर से बैटिंग करने का मौकार दे चुके हैं तो इस बार कुछ अच्छा कर रहे हैं WCC3 के AI और बैटिंग में फिर से हमें कॉंसेट्रेट करना होगा अगले बार के जैसे हमें स्टंपिंग नहीं होना है पहला गेंद और यह पहला रन दो रन आसानी से लेल सकते हैं और यह ले भी लेंगे तो खाता को लगा बड़िया श्टाइल एक बात तो हमने नोटिस किये हैं यार स्टेट्स मैचों में बॉलिंग करना यार बहुत ही इजी है क्योंकि सामने का फिल्डर और सामने अप लगा सकतो ताकि कैच होने के चांसे और भी बढ़ जाता हैं इस तर लेकिन और यह क्या हुआ यह क्या हुआ यह क्या हुआ पर्फेक्ट सौट गैप में भी डाले थे यार बॉल उसके हाथ में यार यह तो स्कैम हो गया हमारे साथ आप लोग भी देखो यार इसको सेयर करो वीडियो को सेयर करो यह जो ग्लिच है डब्लू सीजिट्री के कंपनी के पास यानि डेबलपर पास नेक्स्ट वैब मर्टी मीडिया के पास पहुंचना चाहिए मेरा यार घाटा हो गया इस एपिसोड बॉल उसके हाथ में हमें स् भी बाकी था देखना तो टीम इंडिया ने बनाया है 143 प्लस पहले इनिंग्स का स्कोर्ट तो मिला के होते हैं हमारे काफी ज्यादा रन तो आसानिस से मैच को जीच सकते हैं जब हम अच्छा बॉलिंग करें तो अल्रेडी सेट है सेट करने का ज़रूरत नहीं है फिर से य पारी की शुरुवात हल्की सीती खता और नहीं खुला खाता दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुके हैं गेंद बाज है ट्रिक पर हैं बल्ले बाज रन बनाने में विफल गेंद बाज सफ़ा है तो अच्छा एपिसोड था छोटा एपिसोड है लेकिन यार सेकेंड इनिंग अभी तक मेरे दिमाग से नहीं निकल रहा है तो अभी फिलाल दस विकेट ले चुके हैं और मैच को अपने नाम कर चुके हैं तो तीसरा लगातार वेंट टेस्ट मैच सीरीज का और दीरे दीरे हम आगे बढ़ रहे हैं वोल्ड टेस्ट चैंपिंट्स जैसे और इसी तरह से हम पॉफॉमेस भी हर मैच में कंटिनू करेंगे तो होपस तो आज का एपिसोड बहुत ही पसंद आया होगा मुझे तो यार बिलकुल पसंद आया है तो जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक कर दो तो शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ और चल्द पर नए आया हो बहुत ही इंपोर्डेंट है चल्द को सब्सक्राइब भी कर दो आने वाले गेमिंग अपडेट्स और इसके रिलेटेड एपिसोड देखने के लिए तो चलो है मैं एक्स एपिसोड में एक प्रेशन तक के लिए गुड़ बाई